हम देखरें के कोछ Изक की खेंच की बात आती है तो 2 गिसम के पैज हो जाते है एक पिच रिद पेज andelर नजा रहा हुआ है दूसरा पेज रिंटर में लगा हुए तो इसकी सेटिंग् हमें करनी होगी जोपेज में लगा वे exceptional गा इसके मतव सेट करना है भाई मार्किट में बजार में जो पेपर मिलते हैं जितनी इंटरनेशनल कम्यूनिकेशन वह एक वर या लेटर पेपर पर होती है इस दौनों पेपर तक्रीवन एक ही साइस के होते हैं चौड़ा इस तक फिसाड़े ग्यारा हिस्किए और इनसे बड़ा जो पेप अब अकसर, इस्टाइम पेपर होता है ना लीगल पेपर उसके हवाले से साइज है तो अब लेटर पर ही सेट कर लेते हैं अपने पेपर को तो यह दिखा रहा है कि यह तुमारा जो पेपर है यह इस तरह से मतलब हमारी शीट तो बहुत बड़ी थी लेकिन अब उसने जो हमा राइट टॉप और बॉटम देख रहे हैं आप यह से इनकुम केते हैं मार्जन एरिया मतलब वह खाली एरिया जिन पर प्रिंटिंग नहीं होगी नेरो करेंगे तो देखें बिलकुल मार्जन जीरो हो गया है और अगर आप इसका नॉर्मल मार्जन रहेंगी तो चारत तरह से और एक इंच मार्जन चुडएंगे तो डेटा कम आएगा पीपर कम मार्जन चुडएंगा जादा आएगा इसके बात मार्जन पर क्लिक करेंगे यहां से नेरो और नॉर्मल करने आप आते हैं और इंटेशन पर हमारा जिस तरह का काम है पो पोट्रेट पर ही साहिए है करने की फाइल बाष न लाघ रह अब कितना धायिए में कि अ कंवाले के ड्रक्राइट का चाहिए!! इंज की ट्रین एक गालते रिट कर दिए को रहा फिल्या अनि एक खुल दूक्प लोनुक हैI enables. और अगर आपको सेंटर में चाहिए यहां मार्जन चोड़े यहां मार्जन चोड़े और वहां से भी जा सकते हैं और यहां से करेंगे और यहां से करेंगे दुख से तो डेटा उपर नीचे से बिल्कुल पेपर के संटर में प्रेंट करने के लिए का पड़ेगा यहां से अपना प्रिंटर आपका हो सकता है एप संका हो सकता है प्रिंटर आपके के साथ देटो स्द्पशन के साथ ऐसके प्रिंटर के साथ मेवार प्रिंटर की से होना चाहिए प्रिंटर का यहां नदर आएगा उसको चूस करेंगे और चूज़ करके अगर सिर्फ यही पेज़ प्रिंट करना है तो यहां से कहेंगे 1 1 मतलब पहला पेज़ प्रिंट करना है अगर आपको दूसरा पेज़ प्रिंट करना है यानि कि यह वाला उसके कहेंगे तो यहां पे नहां पर कर दीए जैसे काशकर पहले पर सожетक हो और यहां सा कुर्ट करनी है इस तरह से आप इसको इजिली प्रेंट कर सकते हैं पेज को सट अप करके हैं हाँ है कि अब हम इस शीट को बंद करते हैं और एक दूसरी खोलते हैं जो ठोड़ी दिफ्रेंट होगी तो मैंने यहां से दराज सेलर अकाउंट के नाम से एक शीट है उसवे डबल के और पेपर उसका लेटर अब हम सोचरे कि हमने पेपर बाबाजार से जो लिया है वह ऑफ एस पहर नहीं नार्मल पर हमारे शीट स्थी इस तरह दो पेजिस पर और इस पर अब कुंकि हमारी शीट के कॉलम जादा हैं तो हम अपनी ओरिणेशन कर सकते हैं एक चुलिक करेंग लेकिन कॉलम अल्रेडी सट है फिर क्या करें डेटा को मैक्रो करने के लिए स्केल पर जाएंगे उसको कम करेंगे और यह कम करेंगे और यहां से प्रिंट कर सकेंगे तो यहां में ने वन कर दिया और बॉटम मार्जन भी थोड़ा सक कम करके पॉइंट पर जाएंगे और जब प्रिंट करना चाहेंगे पाइल पर जाके प्रिंट पर क्लिक करेंगे म arise कलेंगे और यहां से कलिक करेंगे हो और करेंगे दे ने करेंगे और फेटरी करेंगे आपsal करें किया इसको भी प्रेंट कर सकते हैं अब आतीं दूसरा मतली की तरफ उस में क्या है मंतली पैरोल शीट के ऊपर देख vibe क्या इस पैरोल का का मतोब पैरोट सक्जीट में एक एक थी चेट में डेटा कुछ बारा है अनके देटा किसे में जादा है का इस भील ore हुआ uh अ कि हैं सिर्फ भूㄑ जादा है इसे प्रिंट ऑफ बारें पंधा फ्टर्वूरेंध यहां पर रोगा दूसरा हिए प्रिंट अब यहां पर हो। चलो इसकी बात कर लेते हैं यह डेटा प्रेंट तो सही हो रहा है लेकिन पहले पेज़ पर टाइटल और सब हैडिंग आ रही है जबकि दूसरे पेज़ पर कुछ में नहीं आ रहा है अब मैं चाहरा हूं कि यह वाली जो हैडिंगे सब पर रिपीट हो तो मैं जाओंगा यहा पर कंटीनी होना शुरू हो जाएगी अब यहां पर आपने करना ही है कि नॉर्मल विव में ऐसा नहीं होगा नॉर्मल विव में सिंगल दिखाई देगा जबके पेज लियाओट में आपको इस दिखाई देगा पेज़ ब्रेक प्रिविव में आप देखेंगे तो आपको अगरा प्रिंट करेंगे तो यहां पर अगने को और प्रिंट करें सब्सक्राइब करते हैं पर यहां पर यह कम कर लेता है है तो यह देखें बेगे दोनों एक प्रिंट और यह पर प्रिंटे tavo ह seekers कःंगे सो फाल में जाएंगे क्लिक करेंगे फ्रेंटेंगे पहला पेज दूसरा थीसरा पेज लिख़ी था ओर ज间िर प्रेंटर शीट को सेट करके प्रेंट आउट बगरा इदरी निगाल सकते हैं